फ्रेंड्स, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे पावर कट के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि बारिश के दिनों में अक्सर आपने देखा होगा कि हमारे घर की लाइट चली जाती है। तो ऐसे कौन-कौन से पॉसिबल रीज़न है कि क्यों अक्सर मानसून के दिनों में, Rainy Season के वक्त ही हमारे घर की लाइट बहुत फ्रिक्वेंटली जाती है। जब भी बारिश शुरू हुई, जब भी तेज बारिश होना शुरू हुआ, हमारे घर की लाइट चली जाती है। फिर हमें तीन घंटे, चार घंटे, दो घंटे वेट करना पड़ता है, उसके बाद इलेक्ट्रिकल की सप्लाई रिज्यूम होती है। तो कौन-कौन से पॉसिबल रीज़न हो सकते हैं ये आज हम लोग देखेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला पॉसिबल रीज़न होता है Lightning Strike. देखिए, जब भी बहुत तेज बारिश होती है या बारिश शुरू होने के पहले जो लाइटनिंग होती है, उस लाइटनिंग के वजह से भी हमारे घर की इलेक्ट्रिक सप्लाई चली जाती है। अब आपके माइंड में सवाल ये आएगा कि लाइटनिंग के वजह से हमारे घर की सप्लाई क्यों जानी चाहिए। तो देखिए, जब भी लाइटनिंग बहुत ज़्यादा होती है तो लाइटनिंग के वजह से ग्रिड में डिस्टर्बेंस क्रिएट होते हैं, जिसे वोल्टेज सर्ज भी कहा जाता है। अब आपका जो ग्रिड है ये एक इंटरकनेक्टेड सिस्टम है, सारे सिस्टम एक दूसरे से आपस में इंटरकनेक्टेड है। किसी भी एक सिस्टम में अगर वोल्टेज सर्ज प्रोड्यूस होता है, ग्रिड में डिस्टर्बेंस क्रिएट होता है लाइटनिंग के वजह से, तो उसका इंपैक्ट ग्रिड के बाकी सिस्टम पर भी जाएगा, क्योंकि पूरा ग्रिड आपस में एक इंटरकनेक्टेड सिस्टम के थ्रू बना हुआ है। तो हम ये नहीं चाहते कि किसी एक एरिया में जो Lightning Strike हुई है, जो वोल्टेज डिस्टर्बेंस क्रिएट हुए हैं, सर्ज प्रोड्यूस हुए हैं, उसका इंपैक्ट ग्रिड के बाकी इंटरकनेक्टेड सिस्टम पर भी पड़े। इसीलिए वेक्टर सर्ज रिले लगाए जाते हैं। जो भी आपके पावर स्टेशंस होते हैं जहां पर इलेक्ट्रिसिटी को कंट्रोल किया जाता है, वहां पर आप वोल्टेज सर्ज रिले का यूज करते हैं। वोल्टेज सर्ज रिले को वेक्टर सर्ज रिले भी कहा जाता है और इन वेक्टर सर्ज रिले का काम ही ये होता है कि ग्रिड में जो भी सर्ज प्रोड्यूस हो रहे हैं उसकी ये मॉनिटरिंग करें और अगर सर्ज एक लिमिट से ज़्यादा प्रोड्यूस होते हैं तो ये सिस्टम को आइसोलेट कर दें, ताकि एक सिस्टम के डिस्टर्बेंस का इफेक्ट बाकी सिस्टम पर ना पड़े। तो कभी अगर लाइटनिंग बहुत ज़्यादा हुई है और आपके घर की लाइट चली जाती है तो आप ये बिल्कुल समझ सकते हैं कि लाइटनिंग होने के वजह से ग्रिड में जो डिस्टर्बेंस क्रिएट हुए हैं, जो सर्ज प्रोड्यूस हुए हैं, उसके वजह से रिले ऑपरेट हुआ है और आपके सिस्टम को आइसोलेट कर दिया गया है, आपके पूरे एरिया को आइसोलेट कर दिया गया है और अब कुछ वक्त रुकने के बाद ही आपके घर की इलेक्ट्रिक सप्लाई रिज्यूम हो पाएगी। दूसरा पॉसिबल रीज़न दोस्तों होता है किसी भी Electric Pole पे पेड़ का या पेड़ की जो भी डालियां होती है उसका गिर जाना। देखिए, जब भी बहुत तेज बारिश होती है, बहुत तेज हवाएं चलती है, तो उसके वजह से पोल के पास जो नियर बाय पेड़ हैं उन पेड़ की डालियां अक्सर Electric Pole पर गिर जाती है, जिसके वजह से आपके सिस्टम में शॉर्ट सर्किट फॉल्ट होता है। जब भी किसी सिस्टम में शॉर्ट सर्किट फॉल्ट होगा तो उस लाइन से जिस भी एरिया को सप्लाई गई है, जितनी भी लोकेलिटी में सप्लाई को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, उस पूरे लोकेलिटी का सप्लाई आइसोलेट हो जाएगा, लाइट उस पूरे एरिया की चली जाएगी। तो कभी भी बारिश के दिनों में अगर आपके घर की लाइट चली गई है, पूरी लोकेलिटी की लाइट गई है और चार घंटे पाँच घंटे तक लाइट आ ही नहीं रही, कभी-कभी रात भर लाइट नहीं आती, ऐसा अगर होता है तो आप ये बिल्कुल समझ सकते हैं कि हो सकता है जो भी आपका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है वहाँ कोई पेड़ गिर गया हो, उस इलेक्ट्रिक लाइन पे पेड़ की कोई डाली गिर गई हो, जिसके वजह से शॉर्ट सर्किट का केस बना हो। अब जो भी आपके इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के टेक्नीशियन है उन्हें आके सबसे पहले लाइन को क्लियर करना पड़ेगा। शॉर्ट सर्किट के और कोई रीज़न तो नहीं है, कहीं लाइन डैमेज तो नहीं हो गई, ये पूरा चेक करना पड़ेगा। जो भी प्रोटेक्टिव डिवाइस ऑपरेट हुए हैं उन्हें वापस से रेडी करना पड़ेगा। शॉर्ट सर्किट का केस हुआ है तो पूरे सर्किट को थोरोली चेक करना पड़ेगा, उसके बाद ही वो आपके एरिया की इलेक्ट्रिक सप्लाई रिज्यूम कर पाएंगे। तो ये रीज़न है कि क्यों बहुत बार चार से पाँच घंटे भी हमारे घर में लाइट नहीं आती, क्योंकि इस तरीके के फिजिकल डैमेज होने के वजह से आपके एरिया की लाइट में पावर कट हो सकता है। तीसरा पॉसिबल रीज़न दोस्तों होता है पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर। इस पिक को देखकर आप समझ सकते हैं कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। हमारे घर के आसपास इस तरीके का नेटवर्क आपने बहुत बार देखा होगा। ये जो Electric Pole के नेटवर्क होते हैं इसमें इतने सारे केबल्स गए होते हैं कि पता ही नहीं होता कि कौन सा केबल बेसिकली किस रिक्वायरमेंट के लिए यूज़ किया गया है। और ये जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क्स है ये इतने साल पुराने हैं, दस साल, बीस साल, बाईस, पच्चीस साल पुराने नेटवर्क से होते हैं, जिनके वजह से इतनी एज होने के वजह से इसका जो इंसुलेशन लेवल है ये बहुत पुअर हो चुका होता है। अब जब भी बहुत तेज बारिश आएगी तो बारिश के पानी के वजह से इसमें शॉर्ट सर्किट बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि ये इतना पुराना नेटवर्क है जिसके वजह से सभी केबल्स का इंसुलेशन पुअर हो चुका है। इंसुलेशन का जो लेवल है ये काफ़ी ज़्यादा डिग्रेड हो चुका है। तो बारिश के वजह से अगर इसमें शॉर्ट सर्किट होता है तो आपके घर की, आपके एरिया की लाइट जा सकती है। तो दोस्तों ये कुछ पॉसिबल रीज़न थे कि क्यों Rainy Season में खासकर हमारे घर में लाइट जाने की प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ सकती है। अब कभी भी अगर आपके घर में लाइट जाती है तो आप ये सोच पाएंगे कि कौन-कौन से पॉसिबल रीज़न हो सकते हैं जिसके वजह से Rainy Season में हमारे घर की सप्लाई गई है। और भी कोई रीज़न अगर आपके ध्यान में आ रहा हो तो कमेंट बॉक्स में मुझसे शेयर करिएगा। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.